Hello guys, welcome back to Ultimate Success Online Tutorial. तो आज के इस वीडियो में हम कैट का बहुत इंपॉर्टेंट वोकैब डिस्कस करने वाले हैं। अगर आप ये लेक्चर देख लेते हैं तो topics like spotting errors, fill in the blanks and RC के क्वेश्चंस आप बहुत आसानी से सॉल्व कर पाओगे। बहुत हाई चांसेस है ये क्वेश्चंस आने के। आई सजेस्ट यू कि आप हमारा कोई भी पार्ट मिस मत करना। तो आइए देखते हैं हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल। सो गाइस, आज का हमारा फर्स्ट एग्जाम्पल है abdicate. Abdicate means to resign from kingship. इसका मतलब है to give up on something, specially power और पोजिशन। इसका मतलब है अपना पद त्याग देना। फॉर एग्जाम्पल, कोई बहुत बड़ा मंत्री है, अगर वो अपनी पोजीशन से रिजाइन करता है, उसको बोलेंगे हम एब्डिकेट, अपनी पावर और अपनी पोजीशन को रिजाइन कर देना। अब कोई किंग है, वो अपनी पोजीशन को, अपने पावर को रिजाइन कर देता है, वो अपनी जॉब को रिजाइन कर देता है, उसको बोलेंगे हम abdicate, to resign from kingship, अपनी पावर और अपनी पोजीशन को छोड़ देना, त्याग कर देना। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, the king was forced to abdicate his throne when he passed a wrong judgement. King को फोर्स किया गया था अपनी किंगशिप छोड़ने के लिए, अपना पद त्यागने के लिए, क्योंकि किंग ने रॉन्ग जजमेंट पास किया था। Abdicate means to resign from kingship, अपना पद त्याग देना, अपना पावर और पोजीशन को छोड़ देना, रिजाइन कर देना, उसको बोलेंगे हम एब्डिकेट। नेक्स्ट।
सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है abjure. Abjure means to renounce and forswear. इसका मतलब है किसी चीज का त्याग कर देना, किसी चीज को हमेशा के लिए छोड़ देना, किसी चीज को हमेशा के लिए त्याग कर देना, उसको बोलेंगे हम एब्जोर। फॉर एग्जाम्पल, कभी-कभी आपने सुना होगा कुछ-कुछ लोगों को बोलते हुए, इसने हमेशा के लिए शराब छोड़ दिया, एब्जोर। किसी चीज को हमेशा के लिए त्याग कर देना, हमेशा के लिए किसी चीज को छोड़ देना, उसको बोलेंगे हम एब्जोर। कभी-कभी आपने सुना होगा, अरे इसने साड़ी पहनना छोड़ दिया, किसी चीज को त्याग देना, किसी चीज को हमेशा के लिए छोड़ देना, उसको बोलेंगे हम एब्जोर। अब इसको हम सेंटेंस पे कैसे यूज करेंगे? For example, the scientist was forced by the church to abjure his theory that the earth is round. Scientist को फोर्स किया गया कि वो अपनी इस थ्योरी को त्याग दे कि अर्थ गोल होता है, ये थ्योरी को वो त्याग दे, फोर्स किया गया साइंटिस्ट को। एब्जोर मीन्स किसी चीज को त्याग देना या किसी चीज को हमेशा के लिए छोड़ देना। Next, he abjured his religion.
उसने अपने रिलीजन को त्याग दिया हमेशा के लिए। एब्जोर मीन्स किसी चीज को हमेशा के लिए त्याग देना या किसी चीज को हमेशा के लिए छोड़ देना, उसको बोलेंगे हम एब्जोर। नेक्स्ट।
सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है annihilated. Annihilated means to destroy completely. किसी चीज़ को बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देना, किसी चीज़ को बुरी तरह से बर्बाद कर देना, उसको बोलेंगे हम अनाइलेटेड। आपने कभी-कभी सुना होगा, फॉर एग्जाम्पल हम कभी-कभी बोलते हैं ना कि अरे उसने उसको बर्बाद कर दिया, उसने उसका करियर बर्बाद कर दिया, टू डिस्ट्रॉय कम्प्लीटली, उसको बोलेंगे हम अनाइलेटेड। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, the Taliban annihilated the statues of Lord Buddha in Bamiyan. Taliban ने लॉर्ड बुद्धा के स्टैचू को बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया। Annihilated. Annihilated means to destroy completely, किसी चीज को बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देना, उसको बोलेंगे हम annihilated. Next, Pakistan annihilated China. Pakistan annihilated China. Pakistan ने चाइना को बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर दिया। Annihilated means to destroy completely, बुरी तरह से डिस्ट्रॉय कर देना, बर्बाद कर देना, उसको बोलेंगे हम अनाइलेटेड। नेक्स्ट।
सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है architectonics. Architectonic means the science of architecture. This simply means scientific study of architecture. Architectonic means scientific study of architecture. Architecture means the study of designing and making building. अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, having studied architectonics at UCLA, he dreamt of designing a structure similar to the Leaning Tower of Pisa. उसने UCLA से आर्किटेक्टोनिक्स पढ़ा, उसने सपना देखा कि वो एक सेम स्ट्रक्चर बनाएगा टावर ऑफ पीसा के समान, सेम स्ट्रक्चर डिजाइन करेगा। आर्किटेक्टोनिक्स का मतलब यही है, study of architecture. Next.
So guys, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है atavism. Atavism means resemblance to remote ancestors rather than of parents. Atavism is a genetic trait that reoccurs after skipping several generations. For example, जो क्वालिटीज़ हमको हमारे पूर्वज से मिलती है, जो क्वालिटीज़ हमको हमारी नानी, परनानी, परदादा, इन लोगों से जो हमको क्वालिटीज़ हमारे अंदर होती है, उसको बोलते हैं एटविज्म। मम्मी पापा को छोड़ के जो क्वालिटीज़ हमको हमारे पूर्वज से मिलती है उसको बोला जाता है एटविज्म। आपने देखा होगा कुछ कुछ लोग बोलते हैं अरे ये तो अपने नानी पे गया है, अरे ये तो अपने परदादी पे गया है, उसको बोलते हैं एटविज्म। अपने पूर्वज की क्वालिटीज हमारे अंदर होना।
फॉर एग्जाम्पल, किसी किसी में छह उंगलियां होती है, तो वो छह उंगलियां उनके पूर्वज के थ्रू उनको होती है, उसको बोलेंगे हम एटविज्म। वो क्वालिटीज जो हमें पूर्वज से मिलती है, जो हमें हमारे ग्रैंडफादर, ग्रैंड पेरेंट्स से मिलती है, उसको बोलते हैं एटविज्म। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, the doctor described the child's deformity to atavism since his parents did not show the same. Doctor ने बोला ये जो चाइल्ड की डिफॉर्मिटी है, deformity means part of body that is unusual in shape. Doctor ने बोला ये जो चाइल्ड की डिफॉर्मिटी है वो उसके पूर्वजों से मिली है। एटविज्म मीन्स वो क्वालिटीज जो हमको हमारे पूर्वज से मिलती है, उसको बोलते हैं atavism, other than parents. Next, so guys, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है blighted. Blighted means impaired, destroyed और shattered. This simply means to spoil something. Blighted का मतलब होता है किसी चीज़ को स्पॉइल कर देना। कभी-कभी हम भी बोलते हैं कि इसने मेरा मूड स्पॉइल कर दिया। आपने कभी-कभी सुना होगा ना किसी किसी को बोलते हुए, अरे उसने मेरा मूड स्पॉइल कर दिया, उसको बोलते हैं हम ब्लाइटेड, टू स्पॉइल समथिंग। अब इसको हम सेंटेंस पे कैसे यूज करेंगे? For example, the bad weather blighted the holiday plans. Bad weather ने पूरे हॉलीडे प्लान्स को स्पॉइल कर दिया। Blighted means to spoil something. Next, so guys, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है blue collar. Blue collar means of और designating manual industrial work और वर्कर्स। ब्लू कॉलर वर्कर्स को बोला जाता है जो फैक्ट्री में काम करते हैं। There are two types of workers, one is white collar workers and second is blue collar workers. जो वाइट कॉलर वर्कर्स होते हैं वो सीईओ, मैनेजर, जो ऐसे बड़ी-बड़ी पोजीशंस पे होते हैं, उनको बोला जाता है वाइट कॉलर वर्कर्स, जो ऑर्डर्स देने का काम करते हैं, इंस्ट्रक्शंस देने का काम करते हैं कि काम कैसे होना चाहिए, उसको बोलते हैं हम वाइट कॉलर वर्कर्स, जो इंस्ट्रक्शन देने का काम करते हैं। ब्लू कॉलर वर्कर्स उनको बोला जाता है जो फैक्ट्री में काम करते हैं, मशीन चलाना, सामान उठाना, लेबर का काम, उनको बोला जाता है ब्लू कॉलर वर्कर्स, जो काम करने का काम करते हैं, इंस्ट्रक्शंस के ऊपर काम जो करते हैं उनको बोला जाता है ब्लू कॉलर वर्कर्स। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, the blue collar workers are in perpetual strike with the management. जो ब्लू कॉलर वर्कर्स हैं वो परपीचुअल स्ट्राइक पे हैं मैनेजमेंट के साथ। ब्लू कॉलर मीन्स जो फैक्ट्री में काम करते हैं, इंस्ट्रक्शंस के ऊपर जो काम करते हैं, उनको बोला जाता है blue collar workers. Next, सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है chastise. Chastise means scold severely. इसका मतलब है गलती करने पे किसी को डांट लगाना या किसी को स्कोल्ड करना, उसको हम बोलेंगे चैस्टाइज। फॉर एग्जाम्पल, कभी-कभी अगर हम गलती करते हैं तो मम्मी हमको डांटती है ना, स्कोल्ड करती है ना, उसको हम बोलेंगे चैस्टाइज, टू स्कोल्ड सीवियरली। गलती करने पे अगर आपको कोई डांटता है उसको बोलेंगे हम चैस्टाइज। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, she chastised him for his insensitive remarks. उसने उसको स्कोल्ड किया for his insensitive remarks. Chastise means किसी को स्कोल्ड करना, किसी को डांट लगाना, गलती करने पे किसी को डांट लगाना, उसको हम बोलेंगे चैस्टाइज। नेक्स्ट, सो गाइस, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है cliché. Cliché means a trite और ऑब्वियस रिमार्क। इसका मतलब है a cliché is an idea और phrase which has been used so much that it is no longer interesting. Cliché का मतलब होता है कोई भी चीज़ बार बार रिपीट होना and it's no longer interesting. For example, अगर आप कोई जोक पहली बार सुनते हैं तो वो आपको इंटरेस्टिंग लगने लगता है, बट वही जोक अगर आप बार बार सुनते हैं तो आपको वो बोरिंग लगने लगता है, उसको बोलेंगे हम क्लीशे। कोई भी चीज़ बार बार रिपीट होना and it's no longer interesting, उसको बोलते हैं हम क्लीशे। फॉर एग्जाम्पल, अगर कोई फिल्म मेकर में आप कोई फिल्म देख रहे हैं और अगर वही स्टोरी बार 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 रिपीट हो रही है, उसको बोलेंगे हम क्लीशे। कोई भी चीज़ बार बार रिपीट होना, अगर आप कोई चीज़ पहली बार देखते हैं तो आपको वो चीज़ इंटरेस्टिंग लगने लगती है, वही चीज़ अगर आप बार बार देखते हो आपको वो बोर होने लगता है, उसको बोलेंगे हम क्लीशे। कोई भी चीज़ बार बार रिपीट होना and it's no longer interesting. अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, a phrase that Shakespeare is the great dramatics in the world has became a cliché. ये फ्रेज कि शेक्सपियर एक बहुत बड़ा ड्रामेटिक है दुनिया में, अब वो क्लीशे बन चुका है। अब हमने ये चीज़ कितने बार सुन चुके हैं। कोई भी चीज़ अगर हम बार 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 सुनते हैं तो हमको हमको बोरिंग लगने लगता है। क्लीशे का मतलब यही है, कोई भी चीज़ बार बार रिपीट होना and it's no longer interesting. Next, his argument is just a cliché I have heard a thousand times. उसका जो आर्ग्यूमेंट है वो क्लीशे है, दैट मीन्स एक ही आर्ग्यूमेंट वो बार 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 करता है। क्लीशे सिंपली मीन्स कोई भी चीज बार बार रिपीट होना and it's no longer interesting. Next, So guys, आज का हमारा नेक्स्ट एग्जाम्पल है क्लाउट। क्लाउट मीन्स इन्फ्लुएंस और पावर। आपने देखा होगा मंत्री के पास बहुत पावर होती है, पुलिस, पुलिस के पास बहुत पावर होती है, या कोई कंपनी के बॉस के पावर, पास बहुत पावर होती है। जो ऐसे बड़े-बड़े लोग होते हैं उनके पास बहुत पावर होती है, उसको बोलेंगे हम clout. Having a special power, उसको बोलेंगे हम क्लाउट। अब इसको हम सेंटेंस में कैसे यूज करेंगे? For example, he was very influenced and used his clout to get his visa. वो बहुत इन्फ्लुएंस था, उसने अपना पावर इस्तेमाल किया। He used his clout to get visa. उसने अपना पावर इस्तेमाल किया ताकि उसको वीजा मिल जाए। Clout means a special power, having a special power. Next, he is an important man. He has a lot of clout in the company. He is an important man. He has a lot of clout in the company. वो बहुत इम्पोर्टेंट व्यक्ति है, उसके पास बहुत पावर है कंपनी में। Clout means having a special power. Next, so guys, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, सो that हम जब भी हमारा न्यू वीडियो अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाएगा। And please do like, comment and share this video. And if you have any queries regarding this lecture, please drop me a text in the comment section below. Thank you.